हाय गाइस, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope you are very well. दोस्तों मैं आपका दोस्त Suraj Pandey एक बार फिर हाजिर हूँ आप लोगों के सामने एक नए ट्यूटोरियल, एक नए टॉपिक के साथ। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों social media का यूज़ तो हम सभी करते हैं, आप करते हैं, मैं करता हूँ। social media के बारे में बात करें जैसे Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram and otherwise application जिसको हम यूज़ यूज़ करते हैं, उसमें यूट्यूब भी आता है। लेकिन दोस्तों भारत में अपने social media पर जो मतलब आज़ादी मिलती है लोगों को, उसका आजकल बहुत ही ज़्यादा मिसयूज हो रहा है। जैसे कि उसके माध्यम से हिंसा फैलाई जा सकती है, कोई कुछ भी ट्रेंड करवाया जा सकता है। और दोस्तों यहाँ तक कि वहाँ पर रियल न्यूज़ कम और फेक खबरें बहुत ज़्यादा फैल रही हैं। और दोस्तों जो है मतलब ओटीटी जैसे प्लेटफॉर्म पर कुछ ऐसी वेब सीरीजेस भी आ जाती हैं जो कि परिवार के साथ बैठकर देखने लायक बिल्कुल नहीं होती। हम ना भी देखना चाहें तो भी हमें देखने को वो मिलती हैं, चाहे एड्स के माध्यम से या किसी भी माध्यम से। साथ ही दोस्तों इन पर बहुत ज़्यादा मतलब गंदगी फैली हुई है, जिसका क्लीनअप Indian Government ने किया है। दोस्तों अगर मैं आपसे साफ-साफ शब्दों में बात कहूँ तो Indian Government ने एक ऐसा लॉ यानी कि एक ऐसा कानून बनाया है जिसके माध्यम से जो social media पर फेक न्यूज़ और अश्लीलता की बाढ़ और दुनिया सबका जो कचरा जमा हुआ है ना, यूट्यूब पर भी, ठीक है, जो कचरा जमा हुआ है ना, इन सबको पूरी तरह से क्लीन होना हंड्रेड परसेंट तय है। और कैसे होगा ये सब, क्या ऐसे रूल्स हैं जो गवर्नमेंट ने लॉन्च किए हैं और उसके बारे में डिटेल्स में आपको कैसे पता होगा, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स चलिए जान लेते हैं वो कौन-कौन से रूल हैं और उस रूल का आपकी लाइफ में यदि आप यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम को यूज़ करते हैं तो आपकी लाइफ में क्या असर पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आप लोगों को देखना बहुत ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स चलिए जल्दी जल्दी हम लोग जान लेते हैं। तो इससे पहले हम लोग ज़्यादा आगे बढ़ जाए, बस जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक और share करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि ऐसे Technical और यूज़फुल वीडियोस आपको हमेशा मिले और नई नई जानकारी हमेशा मिलती रहे, जिससे कि आप लोगों को मतलब हमेशा Technical से अपडेटेड रहे और हर चीज़ जानकारी मिलती रहे, आप आगे बढ़ते रहें। दोस्तों इस कानून में जो सबसे पहले बात की गई वह यह है कि Indian Government का कहना है कि जो भी social media के मतलब जो है कंपनीज़ हैं, चाहे YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp जो भी हो, अगर ये लोग भारत में बिजनेस करना चाहते हैं तो करें, हम उनका स्वागत है, लेकिन उनको भारत सरकार के संविधान, नियम, कानून को मानना पड़ेगा और उसी के ही दायरे में रह कर के अपना बिजनेस करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए आपने फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम में किसी भी social media पर कोई कंटेंट पोस्ट किया है और वह मतलब कुछ गड़बड़ है या किसी वजह से अगर उसको social media हैंडल से हटाया जा रहा है, तो उसके लिए social media का जो प्लेटफॉर्म है, चाहे यूट्यूब, इंस्टाग्राम जो भी हो, उसको जो है आपको ये साफ-साफ बताना पड़ेगा कि यह कंटेंट क्यों हटाया जा रहा है, किस लिए हटाया जा रहा है और ऐसे कौन सा रूल, कानून या मतलब रूल्स हैं या उनकी गाइडलाइंस है जिसको आपका कंटेंट फॉलो नहीं करता, इसके लिए यह कंटेंट हटाया जा रहा है।
इसके अलावा दोस्तों अगर मान लीजिए फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी भी social media हैंडल पर आप अपना अकाउंट बनाते हैं, किसी नाम से अकाउंट बनाते हैं, तो वह अकाउंट रियल है और उसको यूज़ करने वाला जिस नाम से अकाउंट बना है उसको यूज़ करने वाला पर्सन का भी वही नाम है और वह जेन्युइन है। ये चीज़ कैसे वेरीफाई की जाए, इसका भी social media हैंडल को वेरीफिकेशन करना होगा। उनके प्लेटफॉर्म पर कितने अकाउंट्स बने हुए हैं इस चीज़ की पक्की जानकारी रखनी होगी और ये श्योर करना होगा कि उनके प्लेटफॉर्म पर जो भी अकाउंट बना है वह हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा दोस्तों कि जो लोग फेक अकाउंट्स बनाते हैं इनसे उसको छुटकारा मिल जाएगा। यूट्यूब की बात करें दोस्तों तो बहुत सारी कंपनीज़ ऐसी हैं जो कि मतलब लोगों से पैसा लेकर सब्सक्राइबर, व्यूज़ एंड लाइक्स दिलवाने का दावा करती हैं और वो रोबोटिक एंड दुनिया भर के फेक अकाउंट्स यूज़ करके आपको मतलब सब्सक्राइबर दिलवाती हैं। तो दोस्तों इस जगह पर थोड़ा सा मतलब कहें तो इंडियन गवर्नमेंट ने जो मतलब रूल बनाए हैं उसने बहुत ज़्यादा इस पर कड़ा प्रहार किया है। इसके बाद ये सारे लोगों का धंधा हंड्रेड परसेंट बंद होना तय है। मान लीजिए social media पर कोई ऐसा कंटेंट जो कि आपसे संबंधित रखता है, मान लीजिए आपका फ़ोटो, वीडियोस या मान लीजिए आपके फ्रेंड का वीडियोस, फ़ोटो जो कि आपत्तिजनक है, जो कि आप नहीं चाहते हैं कि वह social media पर फैले लेकिन वह फैल रहा है, या आपको कोई ट्रोलिंग कर रहा है या किसी ऐसे कंटेंट से जिसको आप, आप आपत्ति है, उसको आप डायरेक्ट उस पर कंप्लेन कर सकते हैं विद इन ट्वेंटी फोर आवर, यानी कि चौबीस घंटे के अंदर उस social media हैंडल को आपका जो कंप्लेन है उसको मतलब निस्तारण करना होगा, उसकी प्रॉब्लम को वो सॉल्व करेगा कि आपको क्या आपत्ति है और अगर उस गलत है तो उसको वहाँ से हटाना भी पड़ेगा चौबीस घंटे के अंदर। और दोस्तों पांचवा नियम यह है कि छः प्रत्येक छः महीने यानी कि एवरी सिक्स मंथ में इंडियन गवर्नमेंट वो उस social media को हैंडल जो है उसको रिपोर्ट करनी होगी कि सर हमारे पास इतने कंप्लेंट्स आए थे और हमने इतनों का निस्तारण किया है, इस इसी बेस पर आए थे। मान लीजिए कोई ऐसा कंटेंट जो कि किसी की धार्मिक भावनाओं को आहत करता है, किसी की दूसरी भावनाओं को आहत करता है, किसी को बेइज्जत करता है, शर्मसार करता है, ऐसा कोई भी कंटेंट जो दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाए, इस कंटेंट की शुरुआत अगर शिकायत दिया जाता है तो इस कंटेंट की शुरुआत कहाँ से हुई, पहले किसने अपलोड किया और किसने शेयर किया, ये सारी जानकारी social media हैंडल को सरकार या पुलिस या कानून व्यवस्था के साथ साझा करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कि ये खुरापात कहाँ से शुरू हुई। इसके साथ ही साथ दोस्तों मान लीजिए social media के माध्यम से कोई दंगा फैलता है या कैसे मतलब फैलता है, किसने शुरुआत की, इसकी जानकारी भी गवर्नमेंट के साथ साझा करनी पड़ेगी। यहाँ की यहाँ तक कि अगर मान लीजिए मैसेज के माध्यम से या किसी और माध्यम से अगर मान लीजिए कुछ छेड़छाड़, कुछ ऐसी मतलब एक्टिविटी शुरू हो रही है जो कि देश के लिए हानिकारक है या कोई प्लान बनाया जा रहा है, तो इसके बारे में अगर उस social media हैंडल को पता चलता है तो इसके बारे में सरकार को खबर देना होगा। इसके लिए social media हैंडल बाध्य है। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एक बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है दोस्तों कि ओटीटी, प्लेटफॉर्म जो होते हैं जहाँ पर मतलब जैसे कि अमेज़न प्राइम हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, तो इन सब पे जो वेब सीरीज़ वगैरह आती हैं कभी-कभी वो इतनी ज़्यादा बेहुदा होती हैं कि इनको आप मतलब अपने फैमिली के साथ बैठ के देख भी नहीं सकते। जैसे मान लीजिए सपोज दैट हो गया मिर्ज़ापुर। मिर्ज़ापुर को आप लोगों ने देखा होगा कि उसमें किस तरह से एब्यूजिंग की जाती है। तो दोस्तों इस तरह के कंटेंट मतलब जब कंपनी बनाएगी या कोई भी अब कोई भी कंपनी जो है मतलब कंटेंट बनाएगी तो उसको सरकार के साथ बताना पड़ेगा कि हाँ हम इस तरह से कर रहे हैं, इसको किसके लिए लाभदायक है, किसके लिए हानिकारक है, सबके प्लेटफॉर्म पर वो बिल्कुल नहीं दिखाया जाएगा, गाली गलौज वाली बात तो होगी नहीं। तो दोस्तों इससे एक चीज़ ये फ़ायदा होगा कि समाज में बुराई नहीं फैलेगी। अभी मान लीजिए मिर्ज़ापुर मूवी है, ठीक है, मिर्ज़ापुर मूवी देखेंगे तो आप खुद ही नहीं समझ पाएंगे कि इस मूवी से हमें क्या शिक्षा मिलती है, ठीक है। मूवी जो बनती है वो कुछ किसी न किसी चीज़ को एजुकेट करने के लिए, कुछ समझाने के लिए बनाई जाती है। लेकिन दोस्तों मिर्ज़ापुर जैसी मूवीज़ किसी भी मायने में कोई भी एजुकेशन नहीं देती है, बल्कि आपको गाली गलौज सिखाना, मारपीट सिखाना, यहाँ तक कि मतलब आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं वीडियो में एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई जाती हैं। तो ये एक प्रकार से ये हमारे समाज को बर्बाद करने का काम कर रही हैं। इस पर रोक लगाकर भारत सरकार ने बहुत अच्छा किया है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि जैसे यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम जैसी जो बिग कंपनी है जो कि पूरे वर्ल्ड में व्यापार करती हैं, तो वो लोग क्या भारत सरकार के इस नियम को मानेंगे? क्या उनके लिए ये ऑप्शनल है या वो अगर माने चाहे नहीं माने तो क्या काम चल जाएगा? तो यहाँ पर जवाब होगा नहीं, उनको भारत सरकार के इस नियम को मानना ही होगा। इसके लिए वह कंपनियां बाध्य हैं। अगर उनको भारत में व्यापार करना है, भारत में अपना बिजनेस चलाना है, तो इस कानून को मानना ही पड़ेगा, अन्यथा वो अपना भारत में बिजनेस बंद करना पड़ेगा। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि अगर मान लीजिए सरकार किसी की भी जानकारी मांगेगी और और क्या बोलते हैं social media प्लेटफॉर्म अगर उसको शेयर कर देता है तो यह तो यूज़र्स की प्राइवेसी पॉलिसी का हनन होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो लोग शरीफ हैं, जो लोग कोई दंगा फसाद या कोई भड़काऊ पोस्ट नहीं करते, उनके उनको बिल्कुल डरने की ज़रूरत है ही नहीं। लेकिन जो लोग दंगा पड़ा फसाद करते हैं, मतलब भड़काऊ बयान देते हैं या कुछ उल्टा सीधा पोस्ट शेयर करते हैं, उनकी कोई भी निजता नहीं होती, क्योंकि उनकी मंशा यही है कि इस चीज़ के ज़रिए लोगों को पता चले और लोगों में एक्टिविटी बढ़े, दंगा फैले। तो दोस्तों ऐसे लोगों की कोई निजता नहीं होती, इनके खिलाफ कार्रवाई हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। तो दोस्तों यही थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जिनको बताना मैंने आप लोगों को ज़रूरी समझा। आप लोग अभी युवा हैं, आप लोग social media का यूज़ करते हैं, इसलिए इसके बारे में आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फ्यूचर में चल के ये नियम बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गए हैं। शायद इस नियम के बारे में आपको ना मालूम हो और आगे चल के धोखा खा जाएँ। इससे पहले कि मैं आप लोगों को सचेत कर दूँ। तो दोस्तों इस नियम जो कि Indian Government ने लॉन्च किए हैं, इस नियम से आपके जीवन पर क्या इफेक्ट पड़ता है, इन इसमें से किस किस नियम से आप सहमत हैं, किससे आप सहमत नहीं हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और आपको क्या लगता है कि क्या इन नियमों को लॉन्च करने के बाद social media प्लेटफॉर्म पर जो इतनी गंदगी, अश्लीलता और जो मतलब इतना दंगा फसाद का बाढ़ फैला है फेक न्यूज़ का, इसमें क्या कमी आएगी? कमेंट सेक्शन में ये भी आप हमें बताइएगा। चलिए फिर मिलूंगा किसी और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।